तो बच्चों, क्या आप लोगों को भी मैथ से डर लग रहा है? तो डरना नहीं है बिल्कुल भी। दोस्तों, आज का जो वीडियो स्पेशली आप लोग के लिए जिन्हें भी मैथ से डर लगता है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग को देखने मिलने वाला दोस्तों आज इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसको पढ़कर मैं 60 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकता हूं। तो बच्चों, आप लोग को ध्यान देना है कि क्या क्या चैप्टर्स मैं आज कवर कर लूं कि मुझे एग्जाम में 60 या फिर 60 से प्लस मार्क्स मिले। जो चैप्टर मैं आज आप लोग को बताने वाला हूं उसको बहुत ही अच्छे तरीके से करना, क्योंकि यही चैप्टर अगर आपने बहुत ही बोल सकते हैं एक तरीके से बेस्ट तरीके से कर एकदम बेस्ट अपना दे दिया इन चैप्टर्स में, तो डेफिनेटली आप लोग है ना 60 प्लस मार्क्स स्कोर करने वाले हो। चैप्टर बहुत ही सिंपल है, आप लोगों ने थोड़े बहुत भी स्कूल में अगर ध्यान भी दिया होगा और उसके बाद मैं आप लोग को आगे जाके क्वेश्चंस भी देने वाला हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, लेकिन आप लोग को आपकी साइड से थोड़ा और मेहनत लगाना है और आप लोग को इन चैप्टर को बहुत ही ज्यादा एकदम बोल सकते हैं कि अपना पावरफुल वेपन बना देना है। एग्जाम में क्वेश्चन आया उसमें तो एक गोली फेंक के मारनी है ताकि वो चैप्टर एकदम उस चैप्टर के ऊपर जो क्वेश्चन है ऐसे स्मूथली निकल जाए। तो मेरे हिसाब से आप लोग को सारे फंडे जो मैं आप लोग को बताने वाला, आप लोग उस चीज के लिए रेडी हो। तो स्टार्ट करने से पहले आप लोग को ये बता देना चाहता हूं कि आप लोग कैसे हो, कैसे आप सभी लोग, I hope you are fine. तो मैं नौशाद स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल JR College पर। स्टार्ट करने से पहले आप लोग को बता दूं कि अभी तक आपने हमें हमारे Instagram आईडी पे फॉलो नहीं किया होता है, यहाँ पर जाके सिंपली आप हमें फॉलो करें, क्योंकि बहुत से डाउट्स आप लोग के जो कमेंट सेक्शन में रह जाते हैं, आप लोग सिंपली यहाँ पर ड्रॉप करना और आपके डाउट में हम लोग वहां पर क्लियर करने की कोशिश करेंगे। और भी बहुत सारी चीजें, जैसे आप लोग कुछ सजेशन देना चाहते हैं या फिर आप लोग को मन में कोई क्वेरी होगी कि सर इस चीज को कैसे करें, या फिर हम लोग को अगर ये मिल जाए तो हमारा काम बन जाए, या फिर कौन से चैप्टर और अच्छे तरीके से किया जा सकता है, जो भी आप लोग के मन में डाउट्स वगैरह जिनके ऊपर आपको वीडियो चाहिए वो भी आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, सिंपली Instagram पे आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं। स्टार्ट करता हूं आज का वीडियो। तो फिर से मैंने बता रहा हूं important chapters for class 12 to score 60 plus marks in boards. चलो स्टार्ट करते हैं। मैं बात करूंगा मैथ्स वन और मैथ्स टू के हिसाब से। तो मैथ्स वन में अपने पास टोटल सेवन चैप्टर्स हैं और मैथ्स टू में एट चैप्टर्स हैं, टोटल फिफ्टीन चैप्टर्स हैं। सारे ही चैप्टर बड़े खतरनाक हैं, ऐसा आपको लग रहा होगा, बिल्कुल डरने की बात नहीं दोस्तों, मैं आप लोग के साथ यहीं पर तो खड़ा हूं। यहां पर आप लोगों को ज्यादा ईजी बनाने के लिए हम लोगों ने टू शॉर्ट सीरीज भी चालू कर दी हुई है, ताकि आप लोग उन चैप्टर्स को देखें और वहां पर आप लोग फटाफट से एक चैप्टर को एटलीस्ट कम से कम दो वीडियो में कंप्लीट करते हैं, तो आप लोग को एक फ्लो में सारी चीजें मिल रही हैं। अब लगभग वो two series two short series complete होने वाली है, तो आप लोग फटाफट से उन्हें कंप्लीट करना और आप लोग जो चैप्टर्स में आप लोग को बताने वाले उन चैप्टर को बहुत ही अच्छे तरीके से कर लेना। पहला चैप्टर जो आप लोगों को करना है अच्छे तरीके से प्रिपेयर वो होगा मैथमेटिकल लॉजिक। बहुत सिंपल चैप्टर है, negation, dual table, truth table और उसके बाद आप लोग का लॉजिकल टेबल, जितनी भी चीजें आप लोग का स्विचिंग सर्किट, स्विचिंग टेबल, सारी चीजों को अच्छे तरीके से करना। बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं ट्रुथ टेबल में और स्विचिंग टेबल में, तो जरा याद रखना ट्रुथ टेबल और स्विचिंग टेबल जो आप लोग का बनेगा थोड़ा डिफरेंस है। ट्रुथ टेबल में ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स होता है और आप लोग का जो स्विचिंग टेबल है वहां पे वन जीरो वन जीरो करके कुछ तो भी होता है। उसमें स्विच वाला क्वेश्चन भी कर देना, उसको सिंप्लीफाइड वर्जन भी आप लोग करना होता है, तो जरा ध्यान देना। एट मार्क्स के लिए बड़ा ही सिंपल चैप्टर आपके सामने ये रहा।
बात करूं सेकंड चैप्टर जो मैट्राइसेस है, अब अगर आप लोग अगर बाकी चैप्टर से डर, डरते हैं तो मैट्राइसेस बहुत सिंपल चैप्टर आप लोगों के लिए होने वाला है। मैट्राइसेस में करना क्या है, सिंपल सिंपल क्वेश्चन होते हैं। आप लोग को सबसे पहले सीखना इनवर्स कैसे निकालते हैं। इनवर्स निकालने के लिए दो मेथड से आप लोग का एडजॉइंट मेथड है और दूसरा आप लोग का है इन्वर्जन मेथड। तो दोनों ही मेथड सिंपल है, बट याद रखना उसमें एरर बहुत ज्यादा होता है। अपने आप को इतना परफेक्ट कर लो, इतना परफेक्ट कर लो कि आप लोग को एरर ना हो। चैप्टर्स के क्वेश्चन बहुत ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करो ताकि मैट्राइसेस में एरर होने की जो गुंजाइश है वो कम हो जाए। अच्छा एक और चीज, जब भी क्वेश्चन सॉल्व करके हो जाए ना मैट्राइसेस का एक बार चेक जरूर कर लेना, क्योंकि मैट्राइसेस ऐसा चैप्टर है ना, एरर के बिना वो चैप्टर होता ही नहीं। मेरे साथ होता था, आपके साथ तो क्यों ना होगा। तो इस पर जरा ध्यान देना। मैट्राइसेस सिंपल चैप्टर है, सिक्स मार्क्स का है, लेकिन जरा गौर करना, थोड़ा सा एरर का यहाँ पर आप लोग को सामना करना पड़ सकता है, तो इसको बहुत ही परफेक्ट कर लेना। ये आठ, ये छह, चौदह मार्क्स हो चुके हैं अभी तक आपके। अच्छा बात करो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की, तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन भी बहुत इजी चैप्टर है। तीन एक्सरसाइज में चैप्टर कंप्लीट होता है। पहला एक्सरसाइज तो इतना सिंपल है, आप लोग को पर्टिकुलर सॉल्यूशन और जनरल सॉल्यूशन निकालना है। सेकंड एक्सरसाइज जो आप लोग को थोड़ा सा सॉल्यूशन मतलब प्रूफ बेस्ड क्वेश्चन के ऊपर डील करना है। प्रूफ बेस्ड क्वेश्चन को समझने के लिए आप लोग को थोड़े बहुत फॉर्मूले उसमें दिए हुए हैं, sine rule, cosine rule, projection rule, Napier's, और जो भी आप लोग को दिया हुआ है, मतलब जैसे आप लोग को एक और बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो दिया हुआ है, हाफ एंगल फॉर्मूला दिया हुआ है वहां पर, और क्या दिया हुआ आप लोग को हेरॉन्स फॉर्मूला दिया हुआ। तो ये सारी चीजों को आप लोग को अच्छे से करना है ताकि इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है तो आराम से किया जा सके। और क्या करना है आप लोग को, आप लोग को इलेवेंथ और ट्वेल्थ के ऊपर जो फॉर्मूले आप लोग ने पढ़े हैं ना पहले से इलेवेंथ ट्वेल्थ में, इलेवेंथ के जो ट्रिग्नोमेट्री टू चैप्टर में, चैप्टर नंबर थ्री मैथ्स वन का था, उसके सारे फॉर्मूले चारों एक्सरसाइजेस में, वहां पे चार एक्सरसाइजेस, पांच एक्सरसाइजेस थे, पांचों एक्सरसाइजेस के अलग अलग फॉर्मूले थे, जरा उनको अच्छे तरीके से कर लेना क्योंकि वहां का जो फंडा वो यहाँ पे हम लोग अप्लाई करने वाले हैं। तो दोस्तों ये रहा आप लोग का ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, तीन एक्सरसाइजेस है, पहला कंप्लीट, दूसरा कंप्लीट और तीसरे एक्सरसाइज में तो इनवर्स फंक्शन के साथ आपको डील करना। तो आठ प्लस छह प्लस दस कितना हो गया दोस्तों, अठारह प्लस छह कितना, चौबीस, चौबीस मार्क्स यहीं पर हो गया। अच्छा यहां पर एलपीपी जो चैप्टर है ना, ज्यादा लंबा चैप्टर है, लेकिन दोस्तों बता रहा हूं लास्ट के दो एक्सरसाइज अच्छे से कर लेना। पहले और दूसरे और तीसरे एक्सरसाइज में आप लोग को बेसिक चीजें दी हुई जो आप लोग को अंडरस्टैंड करवाती है, एलपीपी के साथ डील करना सिखाती है। लेकिन लास्ट के दो एक्सरसाइज बहुत सिंपल है, आप लोग मैक्सिमाइज और मिनिमाइज वाले क्वेश्चन अच्छे तरीके से करना और साथ ही साथ प्रॉब्लम मतलब बोल सकते हो वर्ड प्रॉब्लम वाले क्वेश्चन करना। दोस्तों चार मार्क्स का फिक्स क्वेश्चन एग्जाम में हर साल बोर्ड में पूछता है, हर साल चार मार्क्स का फिक्स क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। दोस्तों ध्यान में रखना, बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं, आप लोगों को ग्राफ बनाना होता है इसमें और आप लोग को फिजिबल रीजन फाइंड आउट करके आप लोग को मैक्सिमाइज या फिर मिनिमाइज, मिनिमाइज वाली वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है। तो ये रहा आप लोग का चार चैप्टर जो कैरी करते हैं आप लोग के टोटल 28 मार्क्स। कितने मार्क्स? 28 मार्क्स आप लोग यहाँ से मैथ्स, मैथ्स वन में से आप लोग आराम से स्कोर कर सकते हो। कैलकुलेट कर लो, 8 plus six fourteen plus ten twenty four plus four twenty eight marks आप लोग का मैथ्स वन कर देता है। चलो बात कर लेते हैं मैथ्स टू की। तो मैथ्स टू में आप लोग के लिए फिर से मैंने यहाँ पर पांच चैप्टर निकाले हुए इजी इजी वाले। पहला चैप्टर है डिफरेंशिएशन। तो नाइन, अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ में डिफरेंशिएशन थोड़ा भी नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, इलेवेंथ का चैप्टर का लास्ट वाला चैप्टर जो डिफरेंशिएशन है उसे अच्छे तरीके से पहले करना।
उसके बाद ट्वेल्थ के डिफरेंशिएशन पे आना, अदरवाइज आप लोग को नहीं आएगा। तो पहले इलेवन के थोड़े बहुत क्वेश्चन कर लो ताकि आप लोग का बेस क्लियर हो जाए। जब बेस क्लियर हो जाएगा तो आप लोग यहाँ पर डिफरेंशिएशन में आ जाना। यहाँ डिफरेंशिएशन में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को मैं बता दूं, एक क्वेश्चन आप लोग का लॉग वाला कर लेना और एक आप लोग है ना डबल डिफरेंशिएशन वाला जो क्वेश्चन है, डबल डिफरेंशिएशन वाला, ये इसके ऊपर क्वेश्चन फिक्स आप लोग के चार मार्क्स वाले क्वेश्चन में पूछता है, तो जरा उनको अच्छे से करना और एप्लीकेशन वाले चैप्टर को भी बहुत अच्छे तरीके से करना। अगर आप लोग को डिफरेंशिएशन आ रहा तो ऑब्वियसली आपको एप्लीकेशन ऑफ डिफरेंशिएशन भी आएगा। अब दोनों चैप्टर को मिला के आप लोग को अठारह मार्क्स का एग्जाम में पूछता है, नौ नौ मार्क्स का चैप्टर है दोनों भी, तो नौ प्लस नौ अठारह हो गए ना। तो इसमें जरा अच्छे तरीके से इसके ऊपर ध्यान देना। बात करो एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन की, तो एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन बहुत छोटा चैप्टर है, बहुत छोटा, मतलब आप लोग को बताओ एक ही एक्सरसाइज है, एक एक्सरसाइज में question number one, question number two, question number three है, और आप लोग अगर वन शॉट रिवीजन में जाएंगे तो हार्डली आप लोग का जो वीडियो बन रहा है फोर्टी फाइव मिनट का वीडियो, अगर उसको भी आपने कंप्लीट कर लिया तो आप लोग को ये चैप्टर बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। यहां पर आप लोग को मेन चीज सीखनी, ग्राफ कैसे बनता है किसी भी इक्वेशन का, तो उसके ऊपर ध्यान देना। पैराबोला, हाइपरबोला, लाइन, ये सारी चीजें आप लोग को पता होनी चाहिए, सर्कल, इलिप्स जो भी है। इसमें से फिक्स दो मार्क्स या फिर चार मार्क्स का क्वेश्चन पूछता है, तो अपन अज्यूम करते हैं कि इस बार चार मार्क्स का क्वेश्चन पूछेगा, तो ये हो गया अपना बाईस मार्क्स। बात करते हैं probability distribution and binomial distribution. Probability distribution जो है ना दोस्तों बड़ा ही सिंपल है, इसको सीखने के लिए आप लोग को थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए आप लोग के परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का, थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं। और उसी के साथ साथ बाइनोमियल में भी सेम थोड़ा बहुत आप लोग का कॉम्बिनेशन का फॉर्मूला का आप लोग को नॉलेज होना चाहिए। इसमें से पांच मार्क्स और इसमें से पांच मार्क्स से क्वेश्चन फिक्स पूछते हैं, जिसमें से एक क्वेश्चन आप लोग को पूछेगा दोस्तों दो मार्क्स के एमसीक्यू में, दोनों में से किसी, किसी भी, किसी भी एक चैप्टर में से एक क्वेश्चन दो मार्क्स के एमसीक्यू में पूछता है। और इस तरीके से आप लोग को दोनों चैप्टर मिला के टेन मार्क्स होता है। चलो कैलकुलेट करते हैं पूरा मार्क्स। वहां पे वो था ट्वेंटी एट, ये हो गया twenty two, twenty two plus ten कितना हो जाएगा थर्टी टू, तो यहां पर हमारा टोटल मार्क्स हो गया थर्टी टू, वहां का ट्वेंटी एट, यहां का थर्टी टू, टोटल कर दो कितना हो गया सिक्सटी मार्क्स, आराम से सिक्सटी मार्क्स हो गए। और थोड़ा बहुत तो आप लोग इधर उधर से तो कर ही सकते हो, बोलने की जरूरत नहीं है। तो टोटल आप लोग आराम से सिक्सटी प्लस मार्क्स स्कोर कर सकते हैं अगर आपने इन चैप्टर को बहुत ही ज्यादा परफेक्ट, ये याद रखना, वर्ड पे गौर करो, परफेक्ट तरीके से आप लोगों को करना है। अगर आपने थोड़ा सा भी चूक वगैरह कर दी तो दोस्तों खत्म, फिर सिक्सटी मार्क्स तो रह जाएंगे। तो एकदम परफेक्ट कर लेना इन चैप्टर को, बड़ा ही अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करो, सारे क्वेश्चन को एक से दो बार, एटलीस्ट दो बार करो, ताकि आप लोग का बेसिक जो फंडा है वो क्लियर हो जाए। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आप लोग को मेरे बातें समझ में आगे रहेंगी। अभी आप लोगों को करना कि अगर ऐसे ही वीडियो आप लोग को चाहिए दोस्तों, तो एक आप लोग को मैं टारगेट देना चाहता हूं कि आप लोग इस वीडियो में थ्री हंड्रेड लाइक्स का टारगेट कंप्लीट कर देना। तो आगे मैं आप लोग के लिए ऐसे ही स्ट्रैटेजीज, स्ट्रैटेजीज वाले जो वीडियोस होने वाले हैं वो ला कर दूंगा। आप लोगों को कैसे प्रिपेयर करना है, किस तरीके से आप लोग को एग्जाम में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, वो सारी चीजें मैं आप लोग को आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, और अगर ऐसे ही आप लोग को वीडियो चाहिए रहेंगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इन वीडियोस को शेयर करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे जानेंगे और बहुत सारी चीजों को। तब तक के लिए stay tuned and good bye.